The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
आज का हमारा टॉपिक है drug एब्यूज। अगर किसी ने कोई दवा खा ली, अगर किसी बच्चे ने कोई दवा की बोतल पकड़ के खा ली, किसी ने जबरदस्ती खा ली, कोई झगड़ा करके खा ली, कोई उदास होके खा ली, कोई डिप्रेस होके खा ली और overdose हो गया है, तो भाई साहब उस केस में आप क्या करो? चाहे वो कोई दवा हो, कोई drug हो, कोई आयुर्वेदिक हो, कोई एलोपैथिक हो, कोई अल्कोहल हो, तो यहां पे First Aid क्या दोगे इस प्रकार के drug overdose का क्या दो? या फिर कभी-कभी विड्रॉल का भी overdose होता है, विड्रॉल के लिए भी First Aid यही है, drug विड्रॉल। रोज दारू पीने वाला दारू नहीं पी रहा, एकदम से दिक्कत शुरू, ड्रग्स लेने वाला एकदम से drug छोड़, छोड़ दिया। So let's consider some situations first. <clears throat> बहुत मजा आने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबको शेयर करना जरूरी है, लाइक करना जरूरी है भैया। ओके, बहुत एक्चुअली में जितना मतलब आम, आम जनता को नहीं पता होगा, लेकिन इंडिया के अंदर या पूरी पूरी दुनिया में बहुत सारे ड्रग्स, <clears throat> एक्चुअल ड्रग्स, हीरोइन, अफीम, गांजा, फांजा टांजा, ब्राउन शुगर, ये सब जो है <clears throat> ये चल रहे हैं। और इसमें से कुछ दवाइयों में फॉर्म में इस्तेमाल होते हैं, कुछ चीजें दवाइयों में इस्तेमाल होती हैं, पर बहुत सारी नहीं। Many drugs are not, do not have any treatment benefits, ठीक है, कुछ का है। तो दवाइयां जो ऐसे medicine जो ऐसे किसी हेल्थ प्रॉब्लम को यूज करती हैं उनको एब्यूज किया जा सकता है क्योंकि उनसे मजा आता है। जैसे कि कफ सिरप में कोडीन होता है, तो कोडीन कफ सिरप का मिसयूज होना, पेन किलर्स का मिसयूज होना, ये बहुत कॉमन है। तो कभी-कभी ये इमोशन इंटेंशनली हो जाता है, कभी-कभी एक्सीडेंटल हो जाता है, बच्चे ने पी ली, बच्चे ने कुछ पी लिया, दवा ले ली है, नींद की गोली ज्यादा लेना बहुत कॉमन है, या फिर <clears throat> नहीं पता है उसके गलती से ले लिए, मेरे को नहीं पता था एक ही बार लेनी है, मैं तो रोज ले रहा हूँ, विटामिन डी रोज ही ले जा रहे हैं, सेवन सिक्सटी थाउजेंड यूनिट, ऐसा भी हो जाता है। So when people take more than the required dose for a significant amount of time, then they have a overdose. Overdose के अब्यूज हो सकता है, उसको अब्यूज बोलते हैं। अल्कोहल का भी, दारू का भी अब्यूज होता है, दारू भी भैया जोरदार होता है।
और बहुत सारे ड्रग्स इसमें एडिक्टिव होते हैं। एडिक्टिव मींस बार बार लोगे, बार बार लोगे, आदत पड़ जाएगी। एडिक्शन ग्रेजुअल हो सकती है और कुछ ड्रग्स में एक्चुअल कोकेन भी होता है भैया, जी हाँ, कोकेन ड्रग्स में इस्तेमाल होता है और that's why it is more more addictive. दवाई का डोज बढ़ाते जाए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए। तो जो लोग एडिक्ट हो गए हैं उनको क्या होगा, उनको विड्रॉवल सिम्टम आएंगे जब उनको दवाई नहीं मिलेगी, ठीक है। उनके विड्रॉवल सिम्टम को भी हेल्प करने के लिए हमें उसके लिए ट्रीटमेंट देनी पड़ती है, उसके लिए First Aid देना पड़ता है। और अगर कोई drug बहुत ही ज्यादा डोज में ले लिया, बहुत ज्यादा मात्रा में ले लिया, तो वो drug अब्यूज से, drug overdose से drug टॉक्सिसिटी में चला जाता है। टॉक्सिसिटी तब का overdose है जब बहुत ज्यादा मात्रा में डैमेज होने लग जाए बॉडी के अंदर। कभी-कभी ये सडनली हो सकता है, कभी-कभी ये ग्रेजुअली हो सकता है। लार्ज अमाउंट खा ली, दस गोलियां एक साथ खा ली, या दो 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 रोज खा रहे हो जबरदस्ती एक की जगह, that kind of a thing. So <clears throat> इन दोनों की सिचुएशन में टॉक्सिसिटी में प्रॉम्प्ट मेडिकल अटेंशन बहुत जरूरी है। अब कॉजेज क्या हो सकते हैं, अगेन रिमेंबर, क्यों आएगा पेशेंट यहाँ पे अपने पास ऐसे डोग overdose लेके? अगर overdose हो रहा है तो पेशेंट को स्लीपीनेस, ब्रीदिंग स्लो हो सकती है, बेहोश हो सकता है। और ये तो हो गए नारकोटिक्स के जो नींद वाली दवाइयों वाले overdose हैं। स्टिमुलेंट भी overdose होते हैं, जैसे कोई एक्साइटमेंट करने वाली दवा हार्ट रेट बढ़ा देती है, रैपिड ब्रीदिंग हो जाती है, उसमें आ, ऐसे बहुत ही ज़्यादा हाइपर स्टिमुलेंट आदमी हो जाता है। माइल्ड कई सारे हेलुसिनेशंस भी होते हैं, एलएसडी, पीसीपी, एंजल drug, ऐसी दवाइयां अगर कोई ले ले, स्ट्रीट drug ज़्यादा ले ले तो उसको कुछ और ही दिख रहा है, उल्टा सीधा बोल रहा है, पैरानोया हो रहा है, एग्रेसिव बिहेवियर है, एक्सट्रीम सोशल विड्रॉवल हो रहा है। कैनाबिस, मैरिजुआना, भांग, उससे क्या होगा, इम्पैर्ड मोटर सेंसरी, हाथ पैर किधर जा रहे पता नहीं, भूख बहुत ज़्यादा लग रही, खाए जा रहे खाए जा रहे खाए जा रहे, और रिलैक्सेशन हो ही नहीं रहा, इंसान लगा पड़ा है। और प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स जो होते हैं हमारी दवाइयाँ, वो भी overdose होती हैं, मगर उसमें सीरियस साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, बट इम्पॉसिबल नहीं हो सकते। तो अगर कोई drug overdose हो गया तो बहुत सारे वेरिएबल सिम्टम्स हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कौन सी दवा है, कितने डोज में लिया है, कितने दिन के लिए लिया है, मगर टेक्निकली इन्हीं में से कोई ना कोई होगा जो आपको समझना है। Drug overdose और drug विड्रॉवल, ये दो चीजों के अलग अलग सिम्टम्स है। Overdose के सिम्टम क्या है, let's log डॉक्टर फटाफट। <clears throat> एजिटेशन, दौरे पड़ सकते हैं, ट्रेमर हो सकते हैं, delusion, paranoia, hallucination, difficulty breathing, drowsiness, कभी कभी बेहोश, अनकॉन्शियस, नोजिया, वॉमिटिंग, एटैक्सिया, गेट में प्रॉब्लम, चलने में दिक्कत, स्वेटिंग, एक्सट्रीम ड्राई होना, हाथ पैर पूरे सूख जाने या पसीना पसीना हो जाना, वायलेंट हो जाना, कभी कभी डेथ भी हो सकती है। एबनॉर्मल प्यूपिल साइज भी हो सकता है। These are all things which can happen because of overdose. Withdrawal में क्या होगा? विड्रावल सिम्टम्स में पेट में दर्द हो रहा है, उसमें भी restlessness, agitation, cold sweating, delusion, hallucination, depression, nausea, vomiting, diarrhoea, seizure, convulsion, shaking और डेथ, ये भी हो सकता है। अल्टीमेट First Aid क्या करोगे, ट्रीटमेंट क्या दोगे? कोई भी इस प्रकार के सिम्टम है, आपको डाउट है drug Overdose का, चाहे स्टेरॉइड, चाहे कोई भी तरीके के नशे वाले drug हो या medicine हो, बच्चे ने ले ली, बड़े ने ले ली, सबसे पहले आप तीन चीजें चेक करोगे। You will check the patients कि वो सही से सांस ले रहा है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी तो नहीं है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम और pulse. So first you will check the respiratory and cardiovascular system कि उसमें कहाँ प्रॉब्लम, कहीं हार्ट की रेट बहुत तेज तो नहीं है, बहुत स्लो तो नहीं है, ब्लड प्रेशर बहुत तेज तो नहीं है, बहुत स्लो तो नहीं है, सांस ले रहे ले पा रहा है आराम से, बहुत तेज तो नहीं है, बहुत स्लो तो नहीं है। अगर पेशेंट बेहोश है और सांस नहीं ले रहा, धड़कन नहीं दिखाई दे रही, सुनाई दे रही, सीपीआर करना है। सीपीआर आपको बताया हुआ है मैंने, उसमें भैया कुछ नहीं, लेटा के सीधा छाती में दबाते जाना, एक के ऊपर एक हाथ रख के इधर के इससे ऐसा चेस्ट पे दबाते जाना, that is CPR. <clears throat> ठीक है, उसमें कैसा है, एक, एक मिनट में 120 टाइम्स, एक सेकंड में दो बार गप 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 करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, बाकी सब छोड़ दो, मुंह को फूकना फाकना सब छोड़ दो, सिर्फ सीपीआर करो। <clears throat> ठीक है, नो ब्रेथ्स। अगर तो आ, इसमें और क्या कर सकते हैं, उनके पैर एलिवेट कर दो, बेंड द लेग्स और हिप्स, और ये हिप्स पैर एलिवेट कर दो, लेग्स को बेंड कर दो, हेड को थोड़ा सा बैक रखो, एयरवे ओपन करो, बैक करके ना ये एयरवे ओपन करके देखो, यहां से ऐसे पकड़ के ओपन करके करना है, उसमें देखना कोई फंसा तो नहीं है, कोई मुंह के अंदर कुछ और फंसा तो नहीं है, वो भी इंपॉर्टेंट। अगर आपको पता है कि इस दवाई ली है तो वो दवाई ले लो और फिर तुरंत मेडिकल हेल्प के लिए कॉल करो, अस्पताल में दौड़ो। अगर पेशेंट शॉक में है तो कैसे पता चलेगा, बेहोश नहीं है, शॉक में है तो पेशेंट को वीकनेस होगी, ब्लूइश लिप्स हो सकते हैं, फिंगर नेल्स, हाथ पैर ठंडे पड़ सकते हैं, नीले पड़ सकते हैं, शरीर सफेद पड़ सकता है और बेहोशी सी आ सकती है। ये शॉक का साइन है, मतलब ब्लड प्रेशर सही से बन नहीं रहा, पेशेंट बेहोश होने वाला है। अगर कोई पेशेंट ऐसा है तो उसको कुछ पिलाना खिलाना नहीं, तुरंत अस्पताल लेके आना। सांस की नली में चला गया तो और प्रॉब्लम। अगर कोई पेशेंट को दौरा पड़ रहा है तो वो अलग चीज है, दौरे पड़ने में उनको टेढ़ा करना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा कि उल्टी ना आए, उल्टी आएगी तो सांस की नली में ना चले जाए। और <clears throat> Blood pressure, heart rate, breathing problem, breathing, इसको इसको रेगुलर चेक करते रहिए जब तक अस्पताल जा रहे हो। अगर drug पता है, ट्राई टू नो कौन सा drug है और उस बोतल को, उस दवा को, उस कंटेनर को लेके अस्पताल आइए, ट्रीटमेंट में आसानी होगी। अब क्या नहीं करना है, उनको पहले डेंजरस एरिया से हटाओ। अगर drug हवा में है, ऐसा फैला पड़ा है तो वहां से हटाओ, शरीर पे लगा है तो साफ करो। अनप्रिडिक्टेबल बिहेवियर हो रहा है पेशेंट का तो पेशेंट को बांधना है बांध दो, बट <clears throat> अपने आप को बचाओ पहले। अगर कोई ड्रग्स पे है तो उसके साथ में वार्तालाप ज्यादा मत करो, उसके साथ रीजन करने की कोशिश मत करो, उनको बिहेव रिस्पॉन्सिबली बिहेव नहीं करेंगे वो, अपना दिमाग मत दौड़ाओ। अगर आप अगर आप ऑफर करते हो, वो मना करते हैं तो फिर आप हेल्प मंगा लीजिए। First Aid में जबरदस्ती नहीं कर सकते आप कोई ऐसे पेशेंट के साथ, आपके लिए हानिकारक हो सकता है अगर आपको पता है आप उन्हें ओवर पावर नहीं कर सकते। और <clears throat> पानी नहीं पिलाना बेहोश पेशेंट को, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। हाँ, आंखों में पानी मार सकते हो। ऐसा पेशेंट जब अस्पताल जाता है तो क्या ट्रीटमेंट होता है? First Aid में सबसे पहले उसको उसके पेट में अगर डिपेंडिंग अपॉन एब्जॉर्ब होने वाला चीज़ नहीं है तो उसको अगर जल्दी हुआ है, दो तीन एक दो घंटे में ही आ गए हो तो लैक्सेटिव या एक्टिवेटेड चारकोल दिया जा सकता है, गैस्ट्रिक लवाज किया जा सकता है। पेशेंट बेहोश है ऐसे है तो एयरवे सपोर्ट दिया जा सकता है, ब्रीदिंग सपोर्ट दिया जा सकता है अगर उसकी ज़रूरत है। बाकी सारे ECG, IV fluid, medication to reverse the effect of that medicine, ये सब फिर किया जाता है। और उसके अलावा क्या दवा ली है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि पेशेंट बचेगा कि नहीं बचेगा। कुछ ऐसी भी दवाइयाँ आती हैं ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग, जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में इंसान की डेथ हो जाती है। कुछ ऐसी भी होती है नींद की गोली जिसमें इंसान बस सोता रहेगा और अपने आप उठ जाएगा, ठीक हो जाएगा। So don't play with yourself, don't take any overdose, go to a hospital immediately if you think someone has taken an overdose. Please share this video with everybody so that at least people know what to do and what not to do. Thank you so much. Stay connected, stay healthy.